नमस्कार, मैं हूं Purushotam Pandey. स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज का जो दिन है ये मेरे लिए तो बहुत खास है ही, बहुत ही महत्वपूर्ण है। साथ ही सोलर पैनल इंडस्ट्री में जितने सारे लोग काम करते हैं उन सब के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये जो न्यूज है ना, ये डायरेक्टली मिनिस्ट्री से भी नहीं आया है, डायरेक्टली प्रधानमंत्री मोदी के थ्रू आया है। तो क्या है पूरा डिटेल में बताऊंगा इस वीडियो में, तो वीडियो को पहले से ही लाइक कर दीजिए, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आरंभ करते हैं। अब जैसा कि आपने स्टार्टिंग में सुना कि ये दिन जो है, आज का जो दिन है, ये मेरे लिए बहुत ही खास है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज मेरा बर्थडे है। जी हाँ, आज मेरा जन्मदिन है। तो आप सब कमेंट सेक्शन में मेरे लिए हैप्पी बर्थडे लिख सकते हैं, और खास करके जो लोग गिफ्ट देना चाहते हैं मुझे, तो उनके लिए मैं बस एक ही गिफ्ट मांगूंगा कि जितने सारे लोग अभी देख रहे हैं या देखते हैं, क्योंकि लगभग चैनल पे जो पूरे लोग देखते हैं ना, उसमें से सब्सक्राइब करने वाले लोग सिर्फ थ्री परसेंट है। तो यदि आप मुझे कुछ गिफ्ट देना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी कीजिए हमारे वीडियो को। तो यही आपका जो गिफ्ट है ये मेरे लिए होगा, और इसी गिफ्ट के थ्रू मैं आगे बढ़ूंगा, आपका सपोर्ट रहेगा तो आगे बढ़ता जाऊंगा, और इसी तरीके का जो न्यूज़ है और इसी तरीके का जो रिन्यूएबल एनर्जी में क्रांति है वो आप तक पहुंचाता रहूंगा। तो चलिए अब मेन बात पे आते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने ऐसा क्या बोला कि पूरे सोलर पैनल इंडस्ट्री के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी हो गई है। जी हाँ, आपको पता है, और डायरेक्ट न्यूज पे आते हैं, डायरेक्ट प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो लिखा है ना, वो सुबह सुबह लिखा है, और मैं टाइम भी बताता हूं, आठ बज के पचपन मिनट पे ये ट्वीट आया है। और जब मैंने ट्वीट देखा तो ये मुझे लगा कि इस तरीके का जब इनिशिएटिव लिया जाता है और इसका रिस्पॉन्स जब पूरे भारतवर्ष की जनता देती है तो एक सक्सेस होने का जो चांस है ना, वो सिक्योर हो जाता है, वो होकर ही होता है। तो देखिए, आठ बज के पचपन मिनट पे आउटस्टैंडिंग न्यूज प्रधानमंत्री मोदी ने अपनी ट्विटर हैंडल यानी एक्स के हैंडल पे लिखा, इन अबाउट अ मंथ, यानी एक महीने हुए हैं जो लॉन्च हुआ था एक करोड़ घरों में सोलर पैनल के लिए पी, पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना। अब ये जो एक महीने पहले ही शुरू हुआ था, उसमें रजिस्ट्रेशन की बात करें ना तो बहुत ही ज़्यादा भर भर के रजिस्ट्रेशन हुआ है, और ऑलरेडी एक करोड़ से ज़्यादा लोगों ने रजिस्टर्ड कर लिया है अपने आप को, ठीक है। और रजिस्ट्रेशन जो हुआ है किन किन जगहों से आया है, तो देखिए सबसे पहला है कि आसाम से हुआ है। आसाम के लोग भी सोलर पैनल सिस्टम अपने घरों में लगाना चाहते हैं भाई, समझ रहे हो, दिल्ली एनसीआर के नहीं, आसाम के लोग भी लगाना चाहते हैं। उसके अलावा देखिए बिहार, बिहार से भी बहुत ज़्यादा रजिस्ट्रेशन हुई है, गुजरात से हुआ है। गुजरात तो देखिए रिन्यूएबल एनर्जी में आगे है ही, लेकिन इस योजना के थ्रू बहुत सारे लोग जो हैं रजिस्टर्ड कर चुके हैं और सोलर पैनल सिस्टम लगाना चाहते हैं। इसके अलावा महाराष्ट्र, उड़ीसा, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, इन सब राज्यों को मिलाकर देखें तो ईच यानी हर राज्य में, यानी जो मैंने बताया आसाम, बिहार, गुजरात, महाराष्ट्र, ओडिशा, तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश में 5 लाख से ज्यादा लोगों ने अपने आप को मुफ्त बिजली योजना में रजिस्टर्ड किया है। जी हाँ, मुफ्त बिजली और या बोले कि पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना में अपने आप को रजिस्टर्ड किया है। तो देखिए सरकार लेकर चल रही थी कि 1 करोड़ घरों में सोलर पैनल सिस्टम 2024 में लगेगा इस योजना के थ्रू, लेकिन एक महीने में ही 1 करोड़ लोगों का रजिस्ट्रेशन हो चुका है। तो आपको पता चल गया होगा कि सोलर पैनल की जो अवेयरनेस है ना, वो नेक्स्ट लेवल पे अभी के समय में हो चुका है। हर कोई चाह रहा है कि सोलर पैनल सिस्टम लगाऊं और बिजली बिल से तो छुटकारा पाऊं। ये बिजली का बिल जो महंगाई को बढ़ा रहा है ना, उससे मुक्ति हर कोई चाहता है और इसी का जीता जागता एग्जाम्पल है। अब बहुत सारे लोग को समझ में नहीं आ रहा होगा कि ये 1 करोड़ और मुफ्त बिजली योजना क्या ही बता रहा है, तो मैं उन सबके लिए बता दूं कि आज का दिन ही क्यों, और आज के दिन जब आया है, मेरा बर्थडे भी है, और आज का दिन जब इतना बड़ा खुशखबरी आया है, तो आपको बता दूं कि ये 1 से 1.5 महीने पहले अनाउंस हुआ था सोलर पैनल सिस्टम में यदि 3 किलोवाट तक का कोई सोलर पैनल सिस्टम लगाना चाहता है तो मुफ्त बिजली योजना के थ्रू उसको 78,000 का subsidy मिलेगा। कितना? 78,000 का मैक्सिमम subsidy मिलेगा। तो इसी की रजिस्ट्रेशन चल रही थी और इसका रजिस्ट्रेशन जो है 1 करोड़ लोगों ने अभी तक कर लिया है। तो अब क्या आप बहुत से लोग सोचेंगे कि 1 करोड़ तो हो ही चुका है, अब मैं कैसे इसका subsidy अवेल करूंगा? तो आपके लिए भी है, अभी 1 करोड़ लोगों ने रजिस्टर्ड किया है, लगा नहीं है सबके घर में। तो अभी भी स्कोप है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ पे रजिस्टर्ड करें और अपना सोलर पैनल सिस्टम इस योजना के थ्रू ले। और देखिए फंड एलोकेट कर दिया गया है। फंड एलोकेशन के फंड कितना एलोकेट किया गया था? 75,021 करोड़ का फंड एलोकेट किया गया था पूरे कैबिनेट के थ्रू। और जब ये फंड आया था और तब से लेके अब तक की भी बात किया जाए तो यहाँ पे 1 करोड़ से ज़्यादा लोगों ने रजिस्टर्ड कर लिया है। तो आपको सोलर पैनल की अवेयरनेस का पता चल गया होगा। और सोलर पैनल इंडस्ट्री में जो भी लोग काम करते हैं उनके लिए ये बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है और उनको ये जानना चाहिए कि अवेयरनेस किस लेवल पे है। तो अभी क्या है ना कि अभी सबसे ज़्यादा जो गेम है ना, वॉल्यूम के लेवल पे आपको खेलना है। और यदि जो भी ईपीसी कॉन्ट्रैक्टर है या मैन्युफैक्चरर है, जिस हिसाब से सोलर पैनल का, इन्वर्टर का और बाकी बीओएस मटेरियल का रेट डाउन हुआ है, उसके अकॉर्डिंग आपको ज़्यादा से ज़्यादा घरों में सोलर पैनल सिस्टम लगाकर प्रॉफिट कमाना है।
और इसमें आप ज़्यादा कम मार्जिन पे ना ज़्यादा लोगों को सर्विस दीजिए, देखिए बहुत ज़्यादा इनकम होगा, आपका सर्विस बहुत ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा। और ये ध्येय बनाकर यदि आप सोलर पैनल सिस्टम लगवाएंगे ना तो आपका बिजनेस भी ग्रो करेगा, आप लोगों के टच में भी रहेंगे और ये जो अपॉर्चुनिटी है, ये जो बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, उसको भी आप ग्रैब कर पाएंगे। तो देखिए ये जो न्यूज़ है ना, एक करोड़ लोगों के घर में ये रजिस्ट्रेशन हो चुका है, एक करोड़ लोगों ने रजिस्ट्रेशन कर लिया है। तो इस साल का मैं प्रोजेक्शन पहले ही बता दिया था कि लगभग पिछले दस सालों की बात करें तो टेन गीगावाट का इंस्टॉलेशन हुआ था और एक करोड़ लोगों के घर में सोलर पैनल सिस्टम लग जाएगा ना, तो ये लगभग थर्टी गीगावाट का इंस्टॉलेशन हो जाएगा। तो लगभग ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में ही हम फोर्टी गीगावाट का टारगेट जो है वो अचीव कर लेंगे। और ये टारगेट जो था ना रूफटॉप सोलर का था, जी हाँ रूफटॉप सोलर का था। और गवर्नमेंट जब ये अचीव कर लेगी तो नेक्स्ट फेज स्टार्ट होगा। और देखिए एक समय के बाद ना subsidy का स्कीम कम होता जाता है। अब पीछे ही देखे तो जैसे एक लाख सत्रह हजार का subsidy मिलता था दस किलोवाट तक पे, लेकिन अब जो subsidy है वो अठहत्तर हजार ही मिल रहा है। वैसे देखिए तीन किलोवाट का यदि कोई सोलर पैनल सिस्टम लगाना चाहता है तो वहां पे subsidy इंक्रीज हुआ है। कितना हुआ है इंक्रीज? तो पहले देखिए अठारह हजार पर किलोवाट था, जो कि बढ़ के तीस हजार पर किलोवाट हुआ, और तीन किलोवाट पे बात करें तो सेवेंटी एट थाउजेंड हुआ। तो उस हिसाब से देखें तो subsidy इंक्रीज भी हुआ है, लेकिन ये इंक्रीज एक हद तक ही होगा जब अवेयरनेस लोगों तक इतने बड़े लेवल पे चल, चल चुका है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग अपने घर में सोलर पैनल सिस्टम लगाना चाहते हैं, तो आप समझ ही सकते हैं कि subsidy का स्कीम जो है वो डिक्रीज ही होगा, इंक्रीज तो होने से रहा, क्योंकि एक बार डिक्रीज हो चुका है रियल मायने में देखा जाए तो। तो अभी के समय में आप, आपके पास ऑप्शन क्या है? On grid solar panel system लग के लिए जाना चाहते हैं, subsidy के लिए जाना चाहते हैं, इवन फाइव किलोवाट या सिक्स किलोवाट का भी सोलर पैनल सिस्टम लगाना चाहते हैं तो आप subsidy के थ्रू जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं। लेकिन सिक्स किलोवाट से ऊपर का कंजप्शन है, या, यानी कि टेन किलोवाट, ट्वेल्व किलोवाट या फिफ्टीन किलोवाट का रूफटॉप सोलर अपने घर पे लगाना चाहते हैं तो वहां पे मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप बिना subsidy के सोलर पैनल सिस्टम अपने घर में लगाएं। जी हां, बिना subsidy के लगाएं, जिसमें कि आपका नॉर्मल subsidy में जो कॉस्ट लगता है ना, लगभग सिक्सटी थाउजेंड पर किलोवाट का कॉस्ट लगता है, तो वो डिक्रीज हो जाएगा, लगभग forty forty five thousand पर किलोवाट का भी कॉस्ट आपको ईपीसी कॉन्ट्रैक्टर दे सकती है। तो वहां से आप फायदा उठा सकते हैं। और खास करके मैंने भी एक कंसल्टेंसी चलाई हुई है जिसके थ्रू मैंने आपको क्लियरली बताया हुआ है कि मैं किस तरीके से आपको सोलर पैनल सिस्टम लगवाता हूं, उसमें हेल्प आउट करता हूं। तो वो मेरा एक सेपरेट कंसल्टेंसी प्रोग्राम है जिसमें आप फोर डबल नाइन मुझे पे करते हैं और आपको मैं कंसल्टेंसी देता हूं फॉर लाइफ टाइम। जी हाँ, फॉर लाइफ टाइम देता हूं। तो वहां पे मैं आपको डायरेक्टली ऐसे जगहों से कनेक्ट कराता हूं जहां से solar panel, inverter, BOS material आप प्रोक्योर कर पाते हैं अपने घर पे और अच्छे रेट में सोलर पैनल सिस्टम अपने घर में लगा पाते हैं। तो जैसे भी हो आप अपना सोलर पैनल सिस्टम बढ़िया तरीके का लगा सकते हैं। आपके पास अभी के समय में बहुत ही मल्टीपल चॉइस है जिसके थ्रू जा सकते हैं। तो ये बहुत अमेजिंग लगा कि आज सुबह सुबह इतना अच्छा न्यूज़ आया और मेरे बर्थडे के दिन आया। तो ये मेरा बर्थडे के लिए भी आप समझ सकते हैं कि गवर्नमेंट के तरफ से बहुत अच्छा न्यूज़ है, एक गिफ्ट है जो मैं मानूंगा। और आप लोग भी चाहते हैं इस योजना का ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाना तो उठा सकते हैं। और मेरा जो गिफ्ट आपको देना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके देना है, तो वो भी आप कर सकते हैं। यही एक गिफ्ट है जो मुझे आपसे चाहिए, तो मुझे भर भर के हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिए। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।